नमस्ते दोस्तों, my name is Krishna and I welcome you in my class English by Krishna sir. दोस्तों, आज का दौर Competition का दौर है। बात जब Competition की होती है तो बात English की भी आती है, क्योंकि शायद ही कोई Competition ऐसा हो जिसमें English Grammar की रिक्वायरमेंट ना हो। और जब हम अपनी English को इंप्रूव करने की बात सोचते हैं तो बात आती है एक अच्छी book की। तलाश होती है हमें एक ऐसी book की जिसकी हेल्प से हम अपनी English को इंप्रूव कर सकें। लेकिन यहां सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है? सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि मार्केट के अंदर बुक्स तो बहुत सारी हैं, लेकिन उनमें से बहुत सी बुक्स बिलो स्टैंडर्ड हैं, जिसमें आपको मिलती हैं बहुत सारी स्पेलिंग एरर्स, बहुत सारे ग्रामेटिकल एरर्स। ऐसे में एक अच्छी book का सिलेक्शन बड़ा चैलेंजिंग टास्क हो जाता है। तो आज के इस एपिसोड में फ्रेंड्स हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही शानदार book का review. जी हां दोस्तों, आज आपको एक बहुत शानदार Book Review मिलने वाला है और आपकी जो तलाश है एक अच्छी book की Grammar एंड Composition के लिए, वो तलाश शायद आज खत्म हो जाएगी। आपके सामने एक बहुत अच्छा ऑप्शन आने वाला है। तो फ्रेंड्स, जिस book का review आज मैं आपको देने वाला हूं उस book का टाइटल है high school English grammar and composition. इसके राइटर हैं Wren & Martin और इसको रिवाइज किया है, यहां आप देख सकते हैं, doctor N D V Prasad Rao ने। इस book के जो पब्लिशर हैं वो हैं यशचंद। और जहां तक इस book की प्राइस की बात है तो जिस समय मैंने इसको परचेज किया था उस समय इसका एम आर पी था four hundred rupees. Okay friends, तो आपका जो शॉपकीपर है वो कुछ डिस्काउंट भी आपको इसमें दे सकता है और ये सिटी टू सिटी थोड़ा वेरी करता है, उसको हम कंफर्म नहीं कर सकते, लेकिन अराउंड फोर हंड्रेड फिफ्टी ये book आज की डेट में हो सकती है, क्योंकि जिस समय मैंने परचेज किया था, ये टू इयर्स बैक मैंने इसको परचेज किया था, तो इस book को मैंने अच्छे से स्टडी किया है, क्योंकि जब कभी मैं review देता हूं मैं आपको किसी भी book को अच्छे से स्टडी करने के बाद ही review देता हूं, क्योंकि जो कुछ इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है वो अगर ऑथेंटिक नहीं होगी तो कहीं ना कहीं आपका ट्रस्ट ब्रेक होगा, जो हम बिल्कुल भी नहीं चाहते। ये आप देख सकते हैं, ये इस book का इंटरनेशनल स्टैंडर्ड book नंबर है I S B N nine seven eight nine three five two five three zero one four four. तो अपने आप में ये book एक बहुत अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट है और इस book को परचेज करने के बाद आपको खुद रियलाइज होगा कि हमने आपको एक बेटर book और एक बेटर सजेशन रिकमेंड किया है। और फ्रेंड्स, इसके साइज का आइडिया करने के लिए मैं आपको इसमें जो टोटल नंबर ऑफ पेजेज हैं उसका एक आइडिया देता हूं। इसमें टोटल नंबर ऑफ पेजेज हैं थ्री हंड्रेड एटी फोर और इसका जो शीट साइज है वो काफी बड़ा है और आप ये मान सकते हैं कि जो ए फोर साइज होता है उससे थोड़ा सा ही छोटा है इस book का जो शीट साइज है। तो आप एक आइडिया कर सकते हैं कि इसमें टोटल पेजेज जैसा कि आपने देखा थ्री हंड्रेड एटी फोर हैं और इसका जो शीट साइज है वो लगभग ए फोर साइज का है।
और इसका जो पेपर क्वालिटी है, प्रिंट है, वो काफी फेयर है। जब आप इस book को स्टडी करेंगे तो इसके अंदर काफी अच्छी आपको फिनिशिंग मिलेगी और कहीं भी किसी तरह का कोई इश्यू इस book में नहीं है, चाहे बात पेपर क्वालिटी की हो या पेपर साइज की हो, प्रिंट, फॉन्ट सब कुछ शानदार है। जनरली ये book सभी के लिए अच्छी है जो एडवांस लेवल की स्टडी चाहते हैं, लेकिन पार्टिकुलरली मैं रिकमेंड करूंगा उन स्टूडेंट्स के लिए जो CBSE बैकग्राउंड से हैं, यानी English मीडियम से जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये book पार्टिकुलरली बहुत अच्छी है, क्योंकि ये जीरो स्पेलिंग एरर के साथ है book और इसकी जो एक्सरसाइजेस का लेवल है वो ऑसम है। सबसे खास बात जो मैंने इस book में ऑब्जर्व की वो ये है कि इसमें जो एक्सरसाइजेस दे रखी हैं उसमें जो स्टेटमेंट्स हैं वो काफी यूनिक हैं। आप ये खुद रियलाइज करेंगे कहीं भी किसी भी तरह का रिपीटिशन नहीं है और जो वोकैब का स्टैंडर्ड इन्होंने पिक किया है इस book में वो बहुत अच्छा है। और इस book को अगर आप करते हैं तो इसमें Grammar, Composition के साथ साथ Vocabulary का जो आपका स्टैंडर्ड है उसमें भी जबरदस्त लिफ्ट आपको मिलेगा। ये English grammar and composition book हर उस एक स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो थोड़ा एडवांस लेवल कॉम्पिटिशन्स की प्रिपरेशन कर रहा है और आने वाले टाइम में किसी अप लेवल Competition में अपीयर होने वाला है। इस book में आपको ये एक्सपेक्टेशन जो आप रखते हैं कि हमें एक अच्छी book चाहिए जिसमें अच्छी एक्सरसाइजेज हो, वो डेफिनेटली आपकी क्लियर होगी। लेकिन इस book की अपनी भी एक रिक्वायरमेंट है आपसे, वो ये ये book उन लोगों के लिए ज्यादा अच्छी है जो थोड़ा एडवांस लेवल की तरफ है, यानी बेसिक जिनका क्लियर है, क्योंकि इसमें जो आपके साथ इंटरेक्शन करती है book मीडियम थॉरली English है। तो अगर आप इस लेवल पे हैं कि आपकी रीडिंग स्किल्स थोड़ा अच्छी हैं, आप समझ पाते हैं, तो आपके लिए ये book बहुत अच्छी है। लेकिन अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं और आपका जो बेसिक है वो क्लियर नहीं है, फंडामेंटल्स आपके क्लियर नहीं है, तो थोड़ा ये book आपके लिए चैलेंजिंग हो सकती है, क्योंकि उस कंडीशन में आपका बहुत सारा टाइम वर्ड्स का ट्रांसलेशन सर्च करने में निकल जाएगा कि उसका हिंदी वर्जन क्या है। तो ये book उस कंडीशन में आपके लिए एडवाइजेबल नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़ा बेटर लेवल पर हैं और आपके बेसिक्स क्लियर हैं और आप थोड़ा एडवांस लेवल की प्रैक्टिस चाहते हैं, एडवांस लेवल का Composition प्रैक्टिस चाहते हैं, तो ये book डेफिनेटली आपके लिए है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इस book के कंटेंट की। अब हम इस book में एंट्री करते हैं। जब हम इसमें अंदर आते हैं तो इसका जो पेज नंबर थ्री है उस पर ये प्रीफेस दिया है जिसमें राइटर ने एक्सप्लेन किया है कि क्या उनका विजन है। यहाँ पे आपको काफी चीजें मिलेंगी इंफॉर्मेशन इस book के बारे में। उसके बाद हम इसके कंटेंट पर आते हैं। ये देखिए, ये इसका कंटेंट है। इस book को फ्रेंड्स टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, Grammar और इसका सेकंड पार्ट है Composition. और इसमें काफी डीप नॉलेज आपको मिलेगी। और सबसे अच्छी बात यह कि book आपको एकदम बेसिक से स्टार्ट करती है। ये इसका पूरा कंटेंट है। अब हम इसके फर्स्ट चैप्टर की तरफ आते हैं। ये जो फर्स्ट चैप्टर है इसका चैप्टर नंबर वन, वो है the sentence.
यहां पे आपको सेंटेंस को प्रॉपरली डिफाइन किया गया है, उसके बाद उसके काइंड्स के बारे में डिस्कस किया गया है और जो भी पॉइंट यहाँ पे दिया गया है सभी के साथ सुटेबल एग्जाम्पल दिए गए हैं, उन एग्जाम्पल्स को भी एनालाइज किया गया है। तो बहुत अच्छे तरीके से ये book प्रेजेंट करती है। और उसके बाद जब चैप्टर कंप्लीट हो जाता है तो इस तरह के ये रेडिश कलर के आपको बॉक्स मिलते हैं जिसमें आपको एक्सरसाइज दी जाती है। तो सफिशिएंट एक्सरसाइज हर चैप्टर के बाद दी गई है। ये इसका चैप्टर नंबर थ्री है, the phrase and the clause. इससे पहले चैप्टर नंबर टू था सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। तो आप ये देख सकते हैं एकदम बेसिक से ये book आपको लेकर चलती है और धीरे धीरे step by step basic to advance आप मूव करते हैं। ये चैप्टर नंबर फोर है, पार्ट्स ऑफ स्पीच। ये जो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये इस book का रेगुलर एडिशन है। देखिए यहाँ पे ये दिया हुआ रेगुलर एडिशन। इस book का कलर एडिशन भी आता है, मल्टी कलर एडिशन। उसमें डिफरेंस क्या है, कंटेंट सेम होता है लेकिन जो रेगुलर एडिशन होता है वो थोड़ा चीपर वर्जन है, जो इसका मल्टी कलर एडिशन है उसकी कॉस्ट थोड़ा ज्यादा है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसका कौन सा एडिशन लेते हैं, कौन सा वर्जन लेते हैं, मल्टी कलर या रेगुलर। मेरे पास ये रेगुलर वर्जन है। हर चैप्टर के बाद आपको इसी टाइप से ये कलर्ड बॉक्स में आपको एक्सरसाइजेज मिलती हैं। लेकिन एक स्पेशल बात जो इस book के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे इन्होंने हर चैप्टर को जो भी पॉइंट्स उसमें दिए हैं फर्स्ट ऑफ ऑल ये डिफाइन करते हैं, उसको अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं, उसके टाइप्स को डिस्कस करते हैं और उसके बाद ये इस तरह से बॉक्सेज में एक्सरसाइज देते हैं। लेकिन जितनी भी एक्सरसाइजेज इन्होंने दी हैं किसी की भी आंसर शीट आपको इस book में नहीं मिलेगी। ये इस book का एक स्पेशल फीचर है जो कुछ स्टूडेंट्स के लिए नेगेटिव हो सकता है, लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक पॉजिटिव फीचर है, क्योंकि जब आंसर शीट दे दी जाती है तो हम कई बार आंसर शीट से इतना ज्यादा कनेक्ट होने लगते हैं कि जो एक्सरसाइज का जो उसमें वर्कशीट दे रखी है उसका लेवल डिप कर जाता है, क्योंकि हमारे माइंड में बार बार आंसर शीट को विजिट करने की वजह से आंसर्स फीड हो जाते हैं और जो एडवांटेज हमें प्रैक्टिस सेट का मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता। तो इस book के अंदर आंसर शीट नहीं दी गई है किसी भी एक्सरसाइज की, इसलिए ये एक माइनस पॉइंट आप काउंट कर सकते हैं कुछ स्टूडेंट्स के लिए कि इसको आप टीचर के सुपरविजन में करें तो अच्छा है। सेल्फ स्टडी के लिए थोड़ा ये चैलेंजिंग हो सकता है, क्योंकि अगर कोई आपके टास्क को चेक करने वाला नहीं है, आपकी एक्सरसाइजेज को, तो वहां आपको थोड़ा इश्यू हो सकते हैं। तो ये book टीचर के सुपरविजन में की जाए तो ज्यादा अच्छा है, जिससे कि जो आप एक्सरसाइज कर रहे हैं उनको टीचर चेक करेंगे, आपको बताएंगे कि वहां पे क्या मिस्टेक है, तो आप और अच्छे से ग्रो करेंगे।
तो आंसर शीट इसमें नहीं है, ये चीज आप ध्यान रखें। आंसर शीट इसकी आती है, लेकिन उसके लिए आपको अलग से इसका एक की book आती है, वो परचेज करनी होती है, जिसमें सिर्फ आंसर शीट होती है। जितनी भी यहाँ पे एक्सरसाइजेज आप देखेंगे सभी की आंसर शीट्स वहां पर दी गई हैं। तो ये सिस्टम है, यहाँ पे केवल आपको प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं और जो डिफाइंस हैं वो दी गई हैं, एक्सप्लेन किया गया है, और इसकी जो आंसर शीट है वो एक अलग बुकलेट आती है, आंसर की आती है इस book की, वो अगर आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये book आपको ऑनलाइन भी आसानी से मिल सकती है, अमेजॉन या फ्लिपकार्ट पर आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं, वहां पर भी अवेलेबल है, या आप अपने नजदीकी book स्टोर से इसको परचेज कर सकते हैं। पर्सनली मैं एडवाइस करूंगा कि आप अपने नियरेस्ट book स्टोर से परचेज करें, क्योंकि अगर कहीं कोई उसमें इश्यू है तो आप रिप्लेसमेंट कर सकते हैं बहुत इजीली। जहां तक बाइंडिंग की बात है तो ये मेरे पास पेपर बैक एडिशन है इसका, आप देख सकते हैं, और काफी अच्छा इनका लेआउट है। जब आप इस book को देखेंगे तो इनका जो प्रेजेंटेशन है वो बहुत लाजवाब है। एक्सरसाइजेज का तो जवाब नहीं। खास बात इस book की जो है, या कहना चाहिए इस book की जो जान है, वो है इसकी एक्सरसाइजेज का लेवल। जो भी इस book को एक बार अच्छे से कर लेता है वो किसी और book में वो मतलब कहना चाहिए डेप्थ एक्सरसाइजेज में नहीं पाता जो यहां दे रखी है। मैंने बहुत सारी Grammar बुक्स को स्टडी किया है, लेकिन जो प्रैक्टिस यहां मिलती है वो किसी book की प्रैक्टिस शीट्स में नहीं मिलती। बहुत यूनिक एक्सरसाइजेज इसमें दे रखी हैं और यही इस book की सबसे बड़ी स्पेशलिटी है। वर्ल्ड ओवर ये book काफी अच्छी रेटिंग रखती है और English के जानकार तो यहां तक कहते हैं कि ये book बाइबल ऑफ English है। आप इसे सर्च करेंगे अगर नेट पर top five books of English grammar, तो ये टॉप फाइव बुक्स में रैंक करती है ऑल ओवर the world. तो आप देख सकते हैं इस book की जो रेपुटेशन है वो कितनी हाई है। और अगर इसकी रेपुटेशन, इसकी रैंकिंग इतनी हाई है तो वो ऐसी नहीं हो सकती, जरूर इसके अंदर कुछ ना कुछ स्पेशलिटी होगी। तो जैसा मैंने आपको बताया, इसकी सबसे बड़ी स्पेशलिटी है कि इसकी जो एक्सरसाइजेज है वो बहुत अच्छी हैं। ऐसा स्टैंडर्ड एक्सरसाइजेज का, ऐसा मिस्टेक फ्री स्टैंडर्ड आपको अदर बुक्स में शायद ही कहीं मिले। अगर बात हम इस book के कंटेंट टाइप की करें तो इसमें थ्योरेटिकल और ऑब्जेक्टिव दोनों कंटेंट काफी अच्छी क्वांटिटी में है। आप देख सकते हैं थ्योरेटिकल प्रेजेंटेशन पूरा दिया जाता है, हर टॉपिक को डिटेल में डिस्कस किया जाता है। जैसे यहाँ पे ओ आर और इसका क्या यूज है, किस किस कंडीशन में इसको यूज किया जा सकता है, पॉइंट बाय पॉइंट सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन किए जाते हैं। जैसे यहाँ पे इफ का यूज एक्सप्लेन किया गया है, किन किन सर्कमस्टेंसेज में क्या कॉन्टेक्स्ट हो सकते हैं। और उसके बाद जब आप जब ये चैप्टर ओवर हो जाता है तो आप इसमें सफिशिएंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पाते हैं और एफ आई भी पाते हैं। बहुत सारी एक्सरसाइजेस इसमें दे रखी हैं। तो प्रैक्टिस पॉइंट ऑफ व्यू से और जो इसका थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है, दोनों ही डायमेंशन में ये book बहुत अच्छी है।
तो फ्रेंड्स, मेरा ओवरऑल व्यू इस book को लेकर के यही है कि अगर आप इस book में जो आंसर शीट मिसिंग है उसको एक बड़ा मुद्दा अगर नहीं मानते हैं तो ये book ऑसम है और मैं इस book को आपके लिए रिकमेंड करता हूं। अगर आप English मीडियम के स्टूडेंट हैं या आप थोड़ा एडवांस लेवल स्टूडेंट हैं, आपका बेसिक क्लियर है, तो ये book आपको एडवांस लेवल के लिए काफी अच्छी प्रैक्टिस देती है। ये book आप जरूर स्टडी करें, किसी भी अप लेवल Competition में आपको बहुत जबरदस्त सपोर्ट इससे मिलेगा। ये जो आप स्क्रीन पर इस समय देख रहे हैं इसका मॉडर्न वर्जन है और थर्टी इयर्स पहले इसका एक काफी प्राइमरी वर्जन आता था, मेरे पास वो वर्जन भी है। देखिए ये इसका बहुत पुराना वर्जन है, पहले ये book इस टाइप की आती थी, आप देख सकते हैं। और ये इसका मॉडर्न वर्जन है। कंटेंट नाइन्टी परसेंट सेम है, लेकिन इसका जो साइज है और इसका जो प्रेजेंटेशन है वो थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ केवल इन्होंने पूरा प्रेजेंटेशन केवल ब्लैक कलर का यूज हुआ है, ब्लैक इंक का, लेकिन यहाँ पे इन्होंने कलर बॉक्सेज भी दिए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसमें रेडिश कलर भी यूज हुआ है और एक्सरसाइजेज को हाईलाइट किया गया है और जो सीट साइजेस को इंक्रीज किया गया है। तो ये मॉडर्न वर्जन ये है और ये इसका काफी ओल्ड वर्जन है। मेरे पास ये दोनों बुक्स हैं, ये मेरे एल्डर ब्रदर स्टडी किया करते थे और ये book मैंने रिसेंटली परचेज की थी और इसको मैंने सॉल्व भी किया है। तो सॉल्व करने के बाद जो लेवल मुझे इसमें लगा एक्सरसाइजेज का, जबरदस्त एक्सरसाइज है इसकी। अगर आप इनको करेंगे तो आप खुद पाएंगे कि जो बात हम आपको बता रहे हैं इस book के बारे में वो हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए आज की इस क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। और जो भी स्टूडेंट्स या जो भी विजिटर्स फर्स्ट टाइम हमारे इस चैनल पर हैं और हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, मैं उनसे ये गुजारिश करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरे आने वाले जो वीडियोज हैं जो कि काफी जबरदस्त हैं, डिफरेंट टॉपिक्स पर हैं, वो आपको टाइम से मिल सकें। और हमने बहुत सारी बुक्स के रिव्यूज दिए हैं। अगर आप Grammar बुक्स में इंटरेस्टेड हैं और आप जानना चाहते हैं अलग अलग बुक्स के बारे में, तो जो हमारी प्लेलिस्ट है आप उसको विजिट करें। Book रिव्यूज को लेकर के एक प्लेलिस्ट हमने बना रखी है। और अगर Grammar लेसन चाहते हैं तो आप उस प्लेलिस्ट को विजिट करें। और अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं, आप वीडियो चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ डिस्कस करें, हम उस पर भी आपको सपोर्ट करेंगे। कैसा भी आपको ओपिनियन हो, आप चाहें हमें क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं अगर कहीं कोई कमी नजर आती है। और अगर आपको अच्छा लगा है ये वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you friends, हम फिर मिलते हैं।